एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम करेंगे 21 जुलाई 2020 के CurrentAffairs. इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा। तो बात करते हैं इसके बारे में, तो आपको मैं थोड़ा सा बता दूं कि ये जो CurrentAffairs हम कर रहे हैं ये आपके हर एक एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे, फिर वो आपके स्टेट लेवल एग्ज़ाम्स हो, बैंकिंग हो, एसएससी के एग्ज़ाम हो, तो ये बहुत ही मेजर रोल प्ले करते हैं। तो इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। वीडियो सुनने के बाद आप लोगों को पीडीएफ को एक बार रीड करना है और उसी के बाद आपका एक क्विज हो जाएगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वहीं डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। इसी के साथ अगर मैं बताऊं तो जो अकाउंटेंसी की एक पीडीएफ है एमसीक्यूज़ की, वो अभी तक तकरीबन 12,000 लोग डाउनलोड कर चुके हैं 3 दिन में। तो आप लोग भी अगर ये देख रहे हैं तो आप जाके वो भी डाउनलोड कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो ये है आपके सामने आज के CurrentAffairs 21 जुलाई के। तो क्या है इन CurrentAffairs में मैं आपको बता दूं, इंडियन रेलवे ने लॉन्च किया है अपना first set of private trains by 2023। अब आपको मैंने एक चीज़ बताई थी, इंडियन रेलवेज ने ही 2023 के लिए टारगेट क्या रखा है कि जितनी भी नॉर्थ ईस्ट आपकी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, ये सेवन सिस्टर्स हैं, उनकी जितनी भी कैपिटल्स हैं उन्हें क्या किया जाए, उन्हें लिंक किया जाए रेलवे नेटवर्क के साथ। और इसी के साथ ही एक और चीज़ बता दूं कि जे एंड के में जो आपका अभी प्रोजेक्ट चल रहा है जिसमें उधमपुर श्रीनगर को लिंक करने की कोशिश की जा रही है रेलवे नेटवर्क के थ्रू, वहीं पे क्या करा है अभी रियासी से कटरा एक अभी ब्रिज बनाया है। तो आपको बताना है कि वो ब्रिज का नाम क्या है। तो इसी के साथ ही एक और इंडियन रेलवे की है, इन्होंने क्या कहा है कि जो जितनी भी अभी प्राइवेट ट्रेन्स कहा जा रहा है टोटल 151 होंगी। कब तक होगा वो होगी 2027 तक, लेकिन जो उसका फर्स्ट सेट होगा प्राइवेट, प्राइवेट ट्रेन्स का वो इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा बाय 2023। कितना अमाउंट का ये प्रोजेक्ट है पूरा, तो ये पूरा जो आपका इन्वेस्टमेंट है प्राइवेट सेक्टर में वो होगी तकरीबन 30,000 करोड़ रुपए की। तो आपको ये भी पता होना चाहिए इस पूरे प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट आपकी 30,000 करोड़ रुपए की है। तो इसी के साथ नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट आपके लिए इम्पोर्टेंट ये है कि महाराष्ट्र जो है वो पहली स्टेट बन गई है जो ड्रोन का यूज़ करती है किसके लिए, inspect power lines and transmission towers. अब आपको पता है जो हाई टेंशन, अ, वायर्स आपकी होती हैं उन पे, अ, काफ़ी रिस्क रहता है जब एम्प्लॉयज़ जाते हैं, अ, अ, हमारे डिपार्टमेंट के, पावर डिपार्टमेंट के, तो काफ़ी रिस्क रहता है कि कितने ज़्यादा हाइट पे वो होते हैं टावर्स के साथ। तो अब क्या यूज़ करेंगे महाराष्ट्र, महाराष्ट्र यूज़ करेंगे ड्रोन्स का, जिससे वो हाईटेक इमेजेस लेके डायरेक्ट ज़मीन से ही देख लेंगे। एच डी कैमराज होंगे ड्रोन्स पे, तो वो उससे क्या होगा, उससे जो रिस्क है वो रिड्यूस हो जाएगा, बेटर असेसमेंट होगी, कॉस्ट और एफिशिएंसी जो है वो बढ़ेगी, कॉस्ट कम होगी, एफिशिएंसी बढ़ेगी और मॉनिटरिंग और सर्वे करने में काफ़ी हेल्प हो जाएगी। तो पहली स्टेट अगर आपसे पूछी जाए कौन सी है जिसने लॉन्च किया है, तो ये है आपकी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल है आपकी मुंबई। मुंबई के साथ ही महाराष्ट्र के बारे में मैं आपको बता दूं तो इनके गवर्नर हैं इस समय भगत सिंह कोश्यारी जी और चीफ मिनिस्टर हैं उद्धव ठाकरे जो हैं शिवसेना के। तो इतना काफ़ी है। इसी के साथ मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि जो महाराष्ट्र की उन्होंने हाल ही में ही इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री का नाम चेंज करके environment and climate change ministry भी कर दिया है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। वहीं अगर बात करूं जे एंड के में पी डब्ल्यू ई डिपार्ट जो आपका पी डब्ल्यू डी डिपार्टमेंट था, पी एच ई डिपार्टमेंट था, उसका नाम भी बदल के जल शक्ति कर दिया गया है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आपसे, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने अटेंड की थी third G twenty finance ministers and bank governors meeting, virtually हुई थी ये बेसिकली। तो अगर आपसे पूछा जाए कि फाइनेंस की जो अभी मीटिंग है जी ट्वेंटी, इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव कौन थे, तो वो थे आपकी निर्मला सीतारमन जी। अब जी ट्वेंटी बेसिकली है क्या, तो जी ट्वेंटी में आपके नाइनटीन कंट्रीज आती हैं और एक आपका आता है यहाँ पे यूरोपियन यूनियन। तो 19 कंट्रीज़ के आपको नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि अभी 2020 की अगर प्रेसिडेंसी किसके पास है जी ट्वेंटी की, तो वो है आपकी सऊदी अरेबिया के पास। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद अगर मैं बात करूं इंडिया डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में रिकॉर्ड किया है इंडिया ने कितना 2.477 बिलियन सेल्स इन 2019। रैंक इंडिया का इम्प्रूव हुआ है पिछली बार से। पिछली बार ये था नाइनटीन्थ, लेकिन इस बार इसे आ, कर दिया गया है इम्प्रूव करके फिफ्टींथ ग्लोबली। तो W F D S A की रिपोर्ट थी ये, आपको पता होना चाहिए W F D S A है क्या, तो ये है आपका वर्ल्ड फेडरेशन, एक second, W F D S A है आपका world federation direct selling association. तो ये आपको पता होना चाहिए, world federation of direct selling association. Headquarter कहाँ है अगर आपसे पूछा जाए तो ये है हेडक्वार्टर आपका यूनाइटेड स्टेट्स में, इतना आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ बात करें नेक्स्ट, तो अभी अश्विन कुमार तिवारी बने हैं, अपॉइंटेड हुए हैं M D C E O of S B I cards and payment services. Most important question है, एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा। अश्विनी कुमार तिवारी। अब यहाँ से अगर मैं पूछूं आपसे एस बी आई कार्ड्स का हेडक्वार्टर कहाँ है, इसे बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन में गलत कर देते हैं, बच्चे मार्क कर देते हैं मुंबई, लेकिन एस बी आई कार्ड्स का हेडक्वार्टर है आपका गुड़गांव, हरियाणा में। तो इसको आप याद रखें। एसबीआई बैंक का अगर आपसे पूछा जाए कहाँ पे है तो वो है आपका मुंबई, महाराष्ट्र में। तो ये आप यहाँ पे कंफ्यूज ना होए। चेयरमैन कौन है? तो चेयरमैन है आपके रजनीश कुमार। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ बात करते हैं नेक्स्ट। तो यूएई ने लॉन्च किया है या पहली वेस्ट एशियन या अरब नेशन बना है जिसने लॉन्च किया है स्पेस मिशन टू मार्स। ये कहाँ से हुआ है? ये हुआ है जापान से। और अगर आपसे पूछा जाए इसका नाम क्या है तो इसका नाम है होप मिशन। तो ये आपको पता होना चाहिए, होप मिशन इन्होंने किया है लॉन्च। स्पेसिफिकली इन्होंने 19 जुलाई की डेट इसको रखी थी करने के लिए। क्यों करी गई थी ये 19 जुलाई की डेट ही इसके लिए? क्योंकि इन्होंने फिफ्टियथ एनिवर्सरी मनाई है यूनिफिकेशन ऑफ द यूएई की, और अगर हम बात करें अलायंस ऑफ सेवन एमिरेट्स की, तो ये आपको पता होना चाहिए। होप मिशन है और जापान से लॉन्च किया था इन्होंने। तो पहली कंट्री बनी है जिन्होंने किया है। इसी के साथ अगर मैं आपको बात करूं तो प्रकाश जावड़ेकर, आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है किसके मिनिस्टर हैं हमारे। प्रकाश जावड़ेकर ने हेल किया है, क्या किया है इन्होंने? Kurma mobile app and unique tool for conservation of Indian turtles. तो आपसे ये डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि कौन सी ऐप है जो लॉन्च की है। आपको मैं बताता हूँ ऐप को याद करने का तरीका क्या है। आप प्ले स्टोर पे जाएं और आप ये सारी ऐप्स एक बार डाउनलोड कर लें, तो आपको ये चीज़ हमेशा याद रहेगी कि किसने कौन सी लॉन्च की है। तो ये कुरमा ऐप डाउनलोड की है, लॉन्च की है किसने? ये की है प्रकाश जावड़ेकर ने टर्टल्स के लिए। इसी के साथ नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं तो फार्मूला वन चैंपियन मर्सिडीज़ के कौन है यहाँ पे? लुइस हैमिल्टन, जिन्होंने हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स जीता है 2020 का, और ये टाइटल इन्होंने आठवीं बार जीता है। आपसे एग्जाम में या तो पूछा जाएगा लुइस हैमिल्टन किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा, या आपसे डायरेक्ट पूछा जाएगा हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ नेक्स्ट सी एस शेषाद्री थे, पद्म भूषण अवार्डी थे और रिनोन्ड मैथमेटिशियन थे, इनका निधन हुआ है। लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाएगा? एग्जाम में पूछा जाएगा सी एस शेषाद्री जी किस फील्ड से रिलेटेड थे। ऑप्शन में आपको हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, मैथमेटिक्स इस तरह से दिया होगा। तो वहाँ पे ये क्वेश्चन सॉल्व करने में, आंसर करने में बच्चों को बहुत प्रॉब्लम होती है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि ये बहुत बड़े मैथमेटिशियन थे। बात करते हैं नेक्स्ट की, तो साहित्य अकादमी अवार्डी बलदेव सिंह सदाकनमा ने ऑथर की है एक बुक को जिसका नाम है सूरज कदे मरदा नहीं। यानी कि अगर इसको मैं बताऊं तो इसका मतलब है सन नेवर डाइज। ये बुक किसके ऊपर लिखी गई है? तो ये बुक लिखी गई है उधम सिंह जी के ऊपर। तो आपको बता दूं उधम सिंह जी थे कौन? उधम सिंह जी वो थे जिन्होंने जनरल डायर को यूके में जाके ही मारा था।
उनके ऊपर बुक लिखी गई है। तो आपसे दो तरीके से पूछा जा सकता है, या तो पूछा जा सकता है ये बुक किस पे ऊपर लिखी गई है, या पूछा जाएगा जो उधम सिंह के लिए ऊपर बुक लिखी गई है वो लिखी किसने है। तो ये आपको सब तरीकों से पता होना चाहिए। इसका आंसर है आपका सूरज कदे मरदा नहीं, sun never dies book authored by किसके द्वारा है, तो ये है बलदेव सिंह सदकनामा के द्वारा। बात करते हैं नेक्स्ट, अरुणाचल प्रदेश के जो सीएम हैं पेमा खंडू जी, इन्होंने रिलीज की है एक बुक तंगम्स के नाम पे, and ethnologistic study of the critically endangered group of Arunachal Pradesh. तो ये इन्होंने बुक करी है अभी रिलीज, तो ये भी आपको बताना चाहिए। वर्ल्ड फर्स्ट चेस्ट डे, अब आपको बता दूं इंपॉर्टेंट मैंने आपको बताया था, जो भी चीज़ें फर्स्ट टाइम होती है वो अपने आप में ही इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। फर्स्ट और लास्ट चीज़ें हमेशा एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो पहली बार बनाया मनाया गया है वर्ल्ड चेस्ट डे। कब मनाया गया है? ट्वेंटी जुलाई को। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्यों मनाया गया है? क्योंकि नाइन्टी सिक्स एनिवर्सरी थी आपकी किसकी, फाइड की, या फिर फाइड को हम बात करें तो इसे हम इंटरनेशनल चेस फेडरेशन भी कहते हैं, या अगर फाइड की फुल फॉर्म बताऊं तो वो है फेडरेशन इंटरनेशनल डेस एचकेस। तो ये आपको इतना नहीं याद रखना, आपको बस ये याद रखना है कि कब मनाया गया वर्ल्ड चेस डे पहली बार। तो ये है आपका 20 जुलाई को। तमिलनाडु गवर्नमेंट ने साइन किया है आठ एमओयूज को, कितने अमाउंट के, दस हज़ार three ninety nine crore with industrial groups for employment creation. तो एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन के लिए एमओयू कितने साइन किए हैं आपको पता होना चाहिए। आठ एमओयू साइन किए हैं और कितने अमाउंट के हैं वो है ten thousand three hundred ninety nine. Harsimrat Kaur Badal ने इनॉग्रेट किया है first operationalise mega food park of Mizoram, जो है आपका जोराम मेगा फूड पार्क। जो ये अभी आपसे इम्पोर्टेंट है कि मिजोरम का पहला मेगा फूड पार्क कौन सा है, तो वो है आपका जोराम मेगा फूड पार्क। आप मेरे को मेरे को बताना है कि अवंती मेगा फूड पार्क कहाँ का था, तो ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। नेक्स्ट की अगर बात करूं तो ओडिशा गवर्नमेंट ने इंक्लूड किए हैं ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को अंडर मधु बाबू पेंशन योजना। तो ये आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होगा, इसमें 500 से 700 और 900 रुपये पर मंथ मिलेंगे डिपेंडिंग ऑन their age. तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ओडिशा गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, ओडिशा गवर्नमेंट ने ही एक ऐप लॉन्च की है जिसका नाम था मधु ऐप। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसी के साथ लास्ट तो योगी आदित्यनाथ ने भी लॉन्च किया है नवीन रोजगार चैत्री योजना फॉर शेड्यूल कास्ट। तो ये भी आपको बताना चाहिए, डायरेक्ट पूछा जाएगा यूपी गवर्नमेंट ने कौन सी योजना लॉन्च की है एससी के लिए, तो वो है आपकी नवीन रोजगार क्षेत्री फॉर एससी। तो ये आपको पता होना चाहिए। गवर्नर है अभी यहाँ की आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश की, और लालजी टंडन जी का निधन हो गया है। लालजी टंडन कहाँ के थे गवर्नर, तो ये थे आपके एमपी के। मैंने आपको बताया था कि एडिशनल चार्ज मिला है अभी आनंदीबेन आनंदीबेन पटेल को कहाँ का, मध्य प्रदेश का, क्योंकि इनकी तबीयत ठीक नहीं थी तो इनका निधन हो गया है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि लालजी टंडन कहाँ के गवर्नर थे। तो ये आपके लिए आज के CurrentAffairs हैं इम्पोर्टेंट। आई होप आपको ये सारे याद रहें। तो इसी को आप लोग पढ़ें, इसका क्विज हो जाएगा आपका थोड़ी देर तक, पीडीएफ आपको मिल जाएगा जल्दी ही। और थोड़ी सी हेल्थ इशूज़ की वजह से आपका जो बैंकिंग की क्लासेस हैं वो जल्दी ही स्टार्ट हो जाएंगी, लेकिन टाइम लग रहा है वीडियोस बनाने में। अभी ये वीडियो बनाने के लिए भी इतनी हिम्मत नहीं थी, बट मैंने बना दी क्योंकि कल से डिले चल रही थी। तो आप लोग ये पढ़ें, आपका बैंकिंग का जल्दी मिल जाएगा। जिन लोगों ने इतनी देर टेस्ट नहीं दिया वो टेस्ट दे लें। तो चलिए आज सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। Okay guys.